Hey everyone, welcome to IFAS. तो डियर एस्पायरेंट, आज मैं लेकर आया हूँ, बहुत आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि सर हमारा जैम का स्कोर कम है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या आईटीज़ मिलेगा या नहीं मिलेगा, या हमें कौन से इंस्टीट्यूट में अप्लाई करना चाहिए। तो वही उसी पर एक वीडियो लेकर आया हूँ मैं आपके लिए। जैम स्कोर कम है तो don't worry, still you get the chance to get IIT level institute. ठीक है, तो वो कौन कौन से इंस्टीट्यूट है जैम स्कोर कम होने पर भी आपको मिल सकता है। याद रखना, जैम स्कोर कम होने का मतलब ये होता है कि आपको मिनिमल मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है, यानी कि जो कट ऑफ है वो आपने क्लियर कर कर रखा हो। ठीक है, आपकी रैंक कम हो तो आपको मिल सकता है डेफिनेटली, और रैंक अच्छी रही तो आपको आईआईटीज तो मिलते ही हैं। तो याद रखना आपको कौन कौन से इंस्टीट्यूट मिलते हैं, तो मैं एक बार आपको यहीं पर एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। देखो, सबसे पहले आपको हमने बताया, या फिर मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ही लेकर चलता हूँ। चलिए, तो हम ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर चलते हैं आपको, और बाकी सारी अपडेट के लिए ना जुड़ना भूले। ठीक है, जुड़ जाइए हमारे ऐप के साथ या फिर हमारी वेबसाइट पर या हमारे साथ। याद रखना, हाँ, इस वेबसाइट में आपको सब कुछ मिलता है, जैसे कि recorded lecture, cut off, paper analysis, ये सारी चीज़ I F S online dot com पर मिलती है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी फ्री ऑफ कॉस्ट है वहाँ पर, ऐसा कुछ नहीं है कि जिससे आपको ऐसी हर एक चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है जो आपको एग्ज़ाम क्वालिफाई करवाने में हेल्प करेगी 2024 का। और यदि आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं मेरा 2025 में एग्जाम देना चाहते हैं, तो हमारी लेक्चर सीरीज, वीडियो लेक्चर्स और रिकॉर्डेड लाइव लेक्चर्स और बैच लाइव भी चलते हैं, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, तो मैं आपको एक बार लेकर चलता हूँ यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो हम यहाँ पर चलते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पर कर लेना IIT JAM 2024, ठीक है, सर्च। इस बार IIT JAM का एग्जाम आईआईटी मद्रास ने कंडक्ट करवाया था, ये आपको पता है। सिंपली आपको क्या देखना है, आपको पता है कि कौन-कौन से ऐसे इंस्टीट्यूट है। तो जैसे कि सबसे पहले आप अपने इंस्टीट्यूट देखना चाहते हो कि एडमिटिंग इंस्टीट्यूट कौन-कौन से हैं, तो ये रहे एडमिटिंग इंस्टीट्यूट, सारे लिस्ट है यहाँ पर। पर यदि आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हो, यानी कि बायोटेक्नोलॉजी आप करना चाहते हो या एमएससी लाइफ साइंस में करना चाहते हो, एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी करना चाहते हो, तो आपके लिए एक यहाँ पर है। सिंपल सा आपने IIT JAM BT का एग्जाम दिया है तो आपको सिंपली IIT JAM BT का एग्जाम सेलेक्ट करना है। और ये सारे चार तो आईआईटीज़ है, याद रखिए। ये आईआईटीज़ के बाद मैं आपको और भी इंस्टीट्यूट बता रहा हूँ, IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Bombay, Delhi और यहाँ पर इंदौर, और यहाँ पर फोर्थ वन है आईआईटी रुड़की। आईआईटी बॉम्बे दो बार इसलिए क्योंकि यहाँ पर एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी भी करवाया जाता है और जॉइंट एमएससी पीएचडी भी करवाई जाती है। तो आपको शो हो रहा होगा, मैंने आपको बता भी दिया कैसे तरीका है आपको देखने के लिए। तो ये चार IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Roorkee और आईआईटी आपका कौन सा है यहाँ पर इंदौर, ठीक है। तो ये चारों हो गए। अब हम सिंपली लेकर चलता हूँ मैं आपको कि कौन-कौन से ऐसे इंस्टीट्यूट हैं। तो हमको एडमिटिंग इंस्टीट्यूट के साथ साथ आपको क्या करना है, अप्लाई एडमिशन यहाँ पर जाना है और यहाँ पर जाने के बाद एडमिटिंग इंस्टीट्यूट या फिर आपने एडमिटिंग इंस्टीट्यूट अभी देख ली, चार आई आई टी से आपके लिए जिन्होंने I I T JAM B T का एग्जाम दिया है। रिजल्ट शेयरिंग इंस्टीट्यूट कौन-कौन से हैं, तो वो है आई आई एस सी बेंगलोर। याद रखना आई आई एस सी बेंगलोर की काउंसलिंग अलग होती है, आई आई टीज़ की काउंसलिंग तो होती है round one, round two, round three, ऐसे आई आई टीज़ की काउंसलिंग होती है। फिर आप आई आई टीज़ में आपका नंबर नहीं आया तो आप किसके लिए प्रेफर करोगे, आई आई एस सी बेंगलोर के लिए, उसकी काउंसलिंग होगी। उसका क्या कट ऑफ होता है, लास्ट ईयर का क्या कट ऑफ रहा, वो मैंने अपने इसी चैनल पर एक वीडियो बनाकर डाला है, ये वो देख सकते हो आप। सेकंड, आपने आई आई एस सी बेंगलोर कर सकते हो। I I S C Bangalore well recognise institute है, मैं बोल रहा हूँ बहुत ज़्यादा बेस्ट इंस्टीट्यूट है, आप वहाँ जा सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड लेवल आपका क्या है, आई आई टीज़ के अलावा चार आई आई टीज़ है, उसके बाद आप आई आई एस सी बेंगलोर का अलग से काउंसलिंग होती है, वहाँ पर जा सकते हैं, इनकी वेबसाइट का लिंक यहाँ पर ही है। और उसके साथ साथ बाकी और अदर इंस्टीट्यूट के लिए जैसे कि एन आई टीज़ के लिए, एस एल I T के लिए और बाकी इंस्टीट्यूट के लिए आप सी सी एम एन की वेबसाइट पर जा सकते हैं। तो आप यहाँ पर जाइएगा सी सी एम एन की वेबसाइट पर और आपके लिए कौन-कौन से और इंस्टीट्यूट है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ई सर्विसेज पे जाइएगा और यहाँ पर आपको पिछली बार का क्लोजिंग स्कोर क्या रहा था, उनका रैंक क्या रही थी और कितने नंबर पर काउंसलिंग इंस्टीट्यूट मिल गए थे आपको, वो सब यहाँ पर मिल जाएगा आपको। आपको सिंपली कहाँ जाना है, यहाँ पर सीट मैट्रिक्स पे जाइए या पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट पे जाओगे तो सारी लिस्ट आ जाएगी। बट आपको सीट मैट्रिक्स पे इसलिए जाने के लिए बोल रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि आपका IIT JAM BT वालों के लिए क्या है, क्योंकि आप एडमिटिंग इंस्टीट्यूट में जाओगे तो वहाँ पर सारे आ जाएंगे। कौन कौन से वाले, IIT JAM physics के लिए भी, IIT JAM mathematics के लिए भी, IIT JAM chemistry के लिए भी, IIT JAM BT के लिए भी, तो सबका एक साथ आएगा। बट आपको IIT JAM BT के लिए स्पेशल देखना है तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए ऑल इंस्टीट्यूट में आपको पता करना है इंस्टीट्यूट, ठीक है, type of the institute all, institute भी ऑल, डिपार्टमेंट आप किसके लिए देखना चाह रहे हो, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी देखना चाहते हो तो पहले बायोटेक्नोलॉजी को सिलेक्ट कीजिए। प्रोग्राम किसके लिए, एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी और लाइफ साइंस दोनों में देखना चाहते हो। ग्रुप ऑल राउंड काउंसलिंग करना है आपको तो ऑल ग्रुप वन ग्रुप टू नहीं, ये देखो यहाँ पर तो कौन कौन से ऐसे एन आई टीज़ है, तो एक एन आई टी है, है ना, दुर्गापुर, जहाँ पे M S C in life science करवाया जाता है। ग्रुप वन के लिए भी यहाँ पर बोला गया है और नंबर ऑफ सीट्स आप देख सकते हो, टोटल 18 सीट्स थी लास्ट बार, ठीक है, मेरे पीछे आ रहा है ये, टोटल 18 सीट्स यहाँ पर थी अवेलेबल, ठीक है। श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी कटरा जो है हमारा, ठीक है, श्री माता वैष्णो देवी कटरा का जो इंस्टीट्यूट है वहाँ पर एमएससी बायोटेक्नोलॉजी कर सकते हो, एमएससी इन बायोटेक्नोलॉजी से आप वहाँ पर कर सकते हो। टोटल नंबर ऑफ सीट्स 20 है। तो ये दो इंस्टीट्यूट है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी में जो आपको एमएससी करवाते हैं किसके, जैम के स्कोर के बेसिस पे। अब हम डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी सेलेक्ट किया था तो हम सिलेक्ट करते हैं डिपार्टमेंट ऑफ, ठीक है, लाइफ साइंस, क्योंकि आप दो ही चीज़ों में कर सकते हो, तो डिपार्टमेंट ऑफ लाइफ साइंस ये रहा यहाँ पर। और आपको प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, एमएससी इन लाइफ साइंस करना चाहते हो, ग्रुप ऑल सेलेक्ट कीजिएगा। और आप कौन कौन से, एक तो आपने एन आई टी कौन सा दुर्गापुर देखा, श्री माता वैष्णो देवी इंस्टीट्यूट देखा, थर्ड आपका आता है N I T Rourkela. N I T Rourkela में वहाँ पर आप M S C in life science कर सकते हो। Total number of seats Rourkela में 37 नंबर ऑफ सीट्स है, याद रखिएगा। जैम के स्कोर के बेसिस पे 37 बच्चे उन्होंने पिछली बार भी लिए थे, तो याद रखिएगा यहाँ पर इतना है। और तो हमने क्या क्या जाना, तो आपके जैम के स्कोर के बेसिस पे चार आई आई टीज़ मिलते हैं, IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Indore और आईआईटी रुड़की, ये चार इंस्टीट्यूट हो गए, ठीक है। और उसके बाद और जैम के स्कोर पे कौन सा इंस्टीट्यूट मिलता है, IIT JAM BT वालों के लिए आईआईएससी बेंगलोर, तो ये पांच इंस्टीट्यूट हो गए। फिर बाकी के इंस्टीट्यूट आपको सीसीएमएन के थ्रू मिलते हैं, तो सीसीएमएन के थ्रू कौन कौन से मिलता है, एनआईटी दुर्गापुर, ठीक है, एनआईटी राउरकेला और श्री माता दे, माता वैष्णो देवी इंस्टीट्यूट कटरा, ठीक है, जो जम्मू में है। तो वहाँ पर ये सारे इंस्टीट्यूट वो थे जो जैम के स्कोर के बेसिस पर IIT JAM BT के जैम के स्कोर के बेसिस पर आपको एडमिशन देते हैं। तो मैंने यहाँ पर आपको सीट्स भी बताई है, ध्यान रखिएगा ये सारे इंस्टीट्यूट जैम के स्कोर के बेसिस पे आपको डेफिनेटली लेंगे। बाकी अदर इंस्टीट्यूट की हम बात करें D U, B H U, J N U, तो ये सारे इंस्टीट्यूट आपको GAT B के स्कोर पर लेते हैं और CUET PG के स्कोर पर आपको लेते हैं। उसके लिए अलग डिफरेंट वीडियो है, आप वो देखकर वो जाकर देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए till then bye bye, take care and happy learning guys. ये सारा जैम के बारे में था, जो जो जानना चाहते थे कि हमारा जैम स्कोर कम है, और मैं जल्द ही काउंसलिंग प्रोसेस का वीडियो बनाऊंगा, वो देखना ना भूले कि आपके किस, किस इंस्टीट्यूट में कैसे काउंसलिंग होती है और क्या-क्या प्रोसेस होती है, लास्ट ईयर का क्या था तो इस बार का क्या होगा, वो सारे रिलेटेड वीडियो इसी चैनल पे आएंगे। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। यदि आपको वीडियो पसंद आया और आपको लगता है कोई अदर वीडियो या कोई आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए, आपको नहीं समझ आ रहा है, तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और मैं उस पर डेफिनेटली वीडियो लेकर आया हूँ, क्योंकि अब तक लेकर आता हूँ आप लोगों के सजेशन पे जो आपकी डिमांड होती है। चलिए बाय बाय।